अजीज प्रतियोगियों, पंख है उड़ान भर, लक्ष्य का संधान कर, हम तुम्हारे साथ हैं आगाज से अंजाम तक। रेलवे के प्रतिभागियों, बहुत सारा मैसेज आता रहा कि रेलवे के पर्पज से कुछ किया जाए, सिर्फ एस एस सी मेंस मेंस होते रह रहा है, तो सोचे कि कुछ ना कुछ कोई एक टॉपिक निश्चित रूप से रेलवे के पर्पज से भी रिलीज करते हैं। थोड़ा थोड़ा ही सही, लेकिन प्रयास कर रहे हैं कि कुछ महत्वपूर्ण पार्ट को लेके बढ़ते चले। सबसे ज़्यादा चर्चा में थी कि नहीं एस I C I को का शुरुआत किया जाए, S I C I, तो ऐसा कर रहे हैं कि एस I से ही फेज का शुरुआत कर रहे हैं। तीन part S I C I, mixed S I C I, बारी बारी से एक एक पार्ट को लेके बढ़ते चलना है। मैथ में कहीं भी सिर्फ शुरू में भी कहे स्ट्रक्चर बदलते चलिए, कहीं पर मैथ को रटना नहीं है, कहीं पर मैथ को मेंटेन करने में विशेष परेशानी नहीं है। फॉर्मूला को शुरू से कहते हैं साइड कीजिए, उसके बाद सिर्फ अटेम्प्ट लेने का स्ट्रक्चर बदलते चलिए, इतना काफी है। पूरे फेज में कहीं किसी फॉर्मूला की जरूरत नहीं पड़ती है। हाँ, ज्योमेट्री मेंसुरेशन में जरूरत पड़ती है, पर कॉमर्शियल के फेज में कहीं भी किसी भी फॉर्मूला की नौबत नहीं आएगी। बस सिर्फ उसको अरेंज करने ढंग से आना चाहिए और किसी भी ट्रिक से भी कहीं ना कहीं फास्ट होगा फेज। तो शुरुआत करते हैं एस I का। रेलवे का एग्जाम करीब आ चुका है। ऐसे तो एग्जाम ऑनलाइन है, पर ऑनलाइन का जहां तक मेरी समझ में आता है कि ऑनलाइन का मतलब होता है घर बैठे व्यवस्था। अब पंद्रह सौ किलोमीटर दूरी पर सेंटर हो, अब ये कैसा ऑनलाइन है इस पर ज़्यादा टिप्पणी करना उचित नहीं है, पर फिर भी खैर चलते हैं अपने टॉपिक की तरफ, बढ़ते हैं एस I से। एस I तो फॉर्मूला पढ़ते होंगे, S I equal to simple interest, साधारण ब्याज बराबर principal into rate into time divided by hundred, मूलधन गुना दर गुना समय बटा सौ। अब इस सब की कहानी को समाप्त करते हैं, सीधा टू the point discuss करते हैं एस I का। थोड़ी सी चर्चा कर रहे लेते हैं कि एस I का एक्चुअल मतलब क्या होता है। जैसे कह रहा हो कि हंड्रेड रुपीज है, सौ रुपया है, दस प्रतिशत दर पर दो साल के लिए रख दिया गया ब्याज पर, तो क्या ब्याज मिलेगा? इसका मतलब हुआ एक सौ रुपया का दस प्रतिशत, प्रतिशत मतलब बटा सौ, तो दस प्रतिशत मतलब हुआ एक सौ का दस परसेंट तो दस रुपया। मतलब ये हुआ कि उस रुपया सौ पर आपको साल में दस रुपया ब्याज मिलेगा। अब दो साल रहा तो दस दस बीस रुपया, तीन साल रहा तो दस दस बीस दस तीस रुपया ब्याज मिलेगा। यही है साधारण ब्याज। स्ट्रक्चर बदल के कहानी कर रहे हैं। सपोज अब सीधा बेसिक क्वेश्चन से ही शुरुआत करते चलते हैं कि मूलधन प्रिंसिपल आपको दे दिया कि फाइव थाउजेंड प्रिंसिपल है, कुछ भी रेट दे दिया, suppose twelve point five percent rate है, टाइम कुछ भी दे दिया टी इक्वल टू थ्री, तीन वर्ष का समय है, पूछ दिया साधारण ब्याज क्या होगा। सबसे पहला काम बस इस रेट को चेंज कर लीजिए। प्रतिशत सिंबल का मतलब होता है डिवाइडेड बाय हंड्रेड, तो इसको सौ से भाग देंगे तो एक सौ पच्चीस बटा एक हजार मतलब हो गया एक बटा आठ। इसका मतलब हुआ कि अगर आपका धन आठ रुपया है तो उस पर साल में एक रुपया ब्याज मिलेगा। अब अगर तीन साल रहेगा तब कितना ब्याज मिलेगा? तो तीन साल रहा तो ये एक रुपया तीन रुपया ब्याज होगा, तो आठ रुपया है और उसका ब्याज तीन रुपया आपको मिल गया। कहानी बस इतनी मेंटेन करनी है। अब कोई एक पार्ट दे सकता है कि मूलधन दे दिया मतलब मूलधन नीचे है आठ रुपया, ब्याज दे दिया मतलब तीन रुपया, अमाउंट की चर्चा किया का मतलब आठ तीन ग्यारह रुपया अमाउंट हुआ। कोई एक टुकड़ा दे के बाकी कोई पूछ सकता है। अभी जैसे आपको दे दिया मूलधन, मूलधन मतलब आठ पार्ट बराबर दे दिया आपको पांच हजार रुपया। अब आपसे ब्याज पूछा तो तीन पार्ट, मिश्रधन पूछा तो आठ मूलधन है और तीन आपको ब्याज मिला तो ग्यारह, तो मिश्रधन पूछा तो ग्यारह पार्ट कितना होगा। बस यूनिटरी मेथड का यूज करते जाना, निकलते जाना, स्टैंडर्ड जितना मर्जी हो बढ़ाता चला जाए, करना यही है। तो बेस यहीं से शुरुआत होता है। डिजाइन भले एग्जाम में बदलता चला जाए और धीरे धीरे अगर अरेंजमेंट बदल ले तो शायद पूरे एस आई में कहीं भी कलम की नौबत नहीं आएगी। क्वेश्चन पर ऑनलाइन एग्जाम है, स्क्रीन पर से क्वेश्चन देख के फाइनल आंसर लिख के आगे बढ़ा जा सकता है। तो बढ़ते हैं पार्ट बाय पार्ट, धीरे धीरे करके लेवल को बढ़ाते चलेंगे। जहां तक एग्जाम जा सकता है उससे ऊपर के लेवल तक थोड़ा बढ़ के चल, चलने का प्रयास करेंगे। ऐसा इस वजह से करते हैं कि हमेशा मेरा अपना मानना है कि तैयारी जब भी हो किसी फेज की तो एक स्टेप जहां तक पॉसिबिलिटी है उससे एक स्टेप बढ़ के अगर तैयारी की जाए तो शायद जनरल कंपटीशन में कहीं भी सस्पिशन की कोई पॉसिबिलिटी नहीं बनती है। तो बढ़ते चलते हैं बारी बारी से एस आई के सीरीज को लेके आगे। एस आई में धीरे धीरे करके स्टेप बढ़ाते चलते हैं। कहे बस आपका काम परसेंटेज रेट को फ्रैक्शन में बदल देना, वो भी ना करके आप ये भी कर सकते हैं, डायरेक्ट भी फ्रैक्शन का यूज कर सकते हैं। जैसे कहा ट्वेंटी परसेंट और टू ईयर टाइम दे दिया, एक ही बार दोनों को मल्टीप्लाई कर दिए, बीस गुना दो चालीस प्रतिशत टोटल ब्याज कहलाया। अब भिन्न में बदलते तो बटा सौ करते तो बीस से कटता दो बार और ये नीचे पांच बार। मतलब है कि दो साल रहा बीस परसेंट दर पर तो मूलधन अगर पांच होगा तो ब्याज मिलेगा उसका दो रुपया, और अगर अमाउंट की जरूरत पड़ी तो पांच या दो सात रुपया हो गया। कोई एक टुकड़ा देके बाकी दो में से कोई भी एक टुकड़ा पूछा जा सकता है आपको एग्जाम में, और यूनिटरी मेथड के सहारे आगे बढ़ सकते हैं। तो सीरीज में अब दो तीन एक साथ प्रतिशत को समेटते चलते हैं बेसिक के बाद। जैसे आपको क्वेश्चन दे दिया, कोई धन है, कोई प्रिंसिपल है, शुरुआती प्रथम तीन वर्ष ढाई प्रतिशत रेट है, अगले तीन वर्ष तक साढ़े सात प्रतिशत दर है, आगे दो वर्ष तक पांच प्रतिशत दर है, और कुछ भी तीन चेहरा है, अमाउंट है, प्रिंसिपल है, इंटरेस्ट है, तीन में से कोई एक चेहरा दे के बाकी दो में से कोई एक सवाल पूछा जा सकता है। एक ही धन है, शुरू में तीन साल रखा ढाई परसेंट रेट पर, एक जगह भी समेटने कहे कि कर सकते हैं कि ढाई प्रतिशत दर तीन साल तक, तो ढाई ढाई परसेंट और तीन साल तक तो कुल मिला के कितना, तो साढ़े सात प्रतिशत यहाँ मिला। अगला तीन साल साढ़े सात सात परसेंट तीन साल तक मिलेगा, तो साढ़े सात गुना तीन करते हैं तो साढ़े बाईस प्रतिशत ब्याज यहाँ मिलेगा, और यहाँ दो साल पांच प्रतिशत तो ब्याज मिला दस परसेंट। टोटल ब्याज कितना, तो साढ़े सात परसेंट साढ़े बाईस परसेंट, तो ये हो गया तीस, और ये दस परसेंट, तो टोटल ब्याज आपका कितना, तो चालीस परसेंट।
अब चालीस प्रतिशत भिन्न में लिखते तो कितना, दो बटा पांच, मतलब पांच रुपया आपके पास अगर है तो आपको इस रेट पे, इस कंडीशन पे ब्याज मिलेगा दो, और अगर अमाउंट की जरूरत हुई तो ब्याज धन है पांच, ब्याज मिला दो, तो अमाउंट की जरूरत हुई तो पांच दो सात। अब कोई डेटा मान लिए, हो सकता है कह दिया कि ये हो गया कितना, तो चौदह हजार हो गया, अब ब्याज बतलाइए, तो चौदह हजार हुआ तो अमाउंट हुआ चौदह, तो पांच दो सात भाग बराबर हो गया आपका चौदह हजार, एक भाग दो हजार, और चाहिए ब्याज तो ब्याज मतलब दो भाग कितना, तो चार हजार रुपया। जो मर्जी हो पूछता रहे। इस सब क्वेश्चन को कहा जाता है कि लंबा लंबा क्वेश्चन पूछ रहा है एस आई में, तो इसको सिर्फ अरेंज करना जान के रखिए, अरेंज करते चलिए, बस स्टेप बाय स्टेप इत्मीनान से बढ़ते चलते हैं। कम समय है, थोड़ा शॉर्टकट में लंबा वीडियो रिलीज कर देते हैं एस आई का, फिर आगे धीरे धीरे उसको इत्मीनान से फेज को मेंटेन करते चलेंगे। दोबारा भी फिर जरूरत होगी तो इत्मीनान से मेंस तक के लेवल को मेंटेन करते हुए एस आई का वीडियो रिलीज करेंगे। अभी फिलहाल रेलवे का एग्जाम करीब है, तो रेलवे की जहां तक पॉसिबिलिटी है वहां से एक स्टेप आगे तक, उसके बाद जो भी करेंगे सिर्फ उसमें प्रयोग कर रहे होंगे कि एस आई में और क्या क्या प्रयोग कर सकता है और क्या क्या रिसर्च करके क्वेश्चन डाला जा सकता है, कहां से तोड़ जोड़ किया जा सकता है, तो सीरीज को क्रम से बढ़ाते चलेंगे। तो धीरे धीरे करके वीडियो है, वीडियो थोड़ा फास्ट भी खींचे तो एक खूबी होती है कि दो बार तीन बार आप आराम से रिवीजन कर सकते हैं, दोबारा देख सकते हैं कि ये हो क्या रहा है, इसका मतलब क्या हुआ, तो फेज बाय फेज बढ़ते चलते हैं, क्रम आगे बढ़ाते हैं। तो बेसिक एग्जाम्पल में एक और क्रम को आगे बढ़ाते चलते हैं, जैसे कि प्रीवियस क्वेश्चन ही लिखते हैं। कोई धन था ग्यारह प्रतिशत दर पर, पूरा क्वेश्चन नहीं लिखते हैं, ग्यारह प्रतिशत दर पर चार वर्ष में कहा बहत्तर सौ रुपया हो गया। बहत्तर सौ सेवेंटी टू हंड्रेड हो गया का मतलब अमाउंट हुआ बहत्तर सौ। कहे बस इतना कीजिए एस आई में ग्यारह प्रतिशत है, चार वर्ष है, तो ग्यारह प्रतिशत चार वर्ष रहा का मतलब कितना, चौवालीस, ग्यारह गुना चार फोर्टी फोर परसेंट। फ्रैक्शन में बदलते तो चार से कट जाता, ऊपर ग्यारह नीचे पच्चीस। कहने का मतलब ये हुआ कि आपका धन अगर पच्चीस रुपया था तो ब्याज मिला ग्यारह रुपया, और दिया है अमाउंट तो पच्चीस है ग्यारह कितना, छत्तीस, थर्टी सिक्स, तो थर्टी सिक्स भाग बराबर सेवेंटी टू हंड्रेड।
एक भाग निकालते तो कितना, दो सौ। अब तो दो दो जगह खाली है, मर्जी हो प्रिंसिपल पूछ दे, मूलधन पूछ दे, मर्जी हो ब्याज पूछ दे। अगर पूछता प्रिंसिपल तो ये हो गया पच्चीस, तो पच्चीस भाग बराबर पांच हजार। पूछ दिया ब्याज तो ब्याज मतलब ग्यारह भाग, तो ग्यारह भाग बराबर कितना, तो एक भाग दो सौ, तो ग्यारह भाग बराबर बाईस सौ। दो में कोई सवाल, अगर ऐसा ही पूछा तो ग्यारह गुना दो सौ तो बाईस सौ। पूछ दिया P, तो P मतलब आपका कितना है पच्चीस, तो पच्चीस गुना दो सौ बराबर पांच हजार। तो लिखते जाइए, सजाते जाइए, जो मर्जी हो कहे तीन में कोई एक डेटा दे के और दो में से कोई भी एक सवाल आपसे पूछा जा सकता है एसआई में। तो क्रम धीरे धीरे करके बेसिक से अगले फेज की तरफ बढ़ते चलते हैं। नेक्स्ट पार्ट शुरुआत कर रहे हैं इसके मल्टीप्लिकेशन फॉर्म से। रेलवे का फेवरेट सेक्शन है इसका मल्टीप्लिकेशन फॉर्म। मल्टीप्लिकेशन में जस्ट लाइक मतलब कह रहे हैं, कह दिया कोई धन एसआई पर पांच वर्ष में तीन गुनी हो जाती है, तीन गुनी हो जाती है। तब फिर पूछ दिया कितने समय में धन नौ गुनी हो जाएगी, ऐसा कुछ दे दिया। कभी यही दे दिया कि समय ही दे दिया कि इतना समय है और धन कितना गुना हो जाएगा। इसमें से मल्टीपल में से कोई भी फेज आपके सामने हो, बस इत्मीनान से यही समझिए, एसआई पर आपने रखा, पांच साल तक रखा, तीन गुना हो गया। मतलब अगर आपके पास एक रुपया था तो वो रुपया हो गया तीन रुपया, तो आपको एक्स्ट्रा कितना मिला? आपका अपना एक रुपया था, अब मिल रहा है आपको तीन रुपया, इसका मतलब ब्याज के तौर पर आपको कितना मिला, दो रुपया। अब देखिए तो दो ब्याज आपको मिला तो वो समय कितना लिया, पांच वर्ष। अब कह रहा है कि धन नौ गुना हो जाए, मतलब आपका एक रुपया नौ रुपया हो जाए, तो ब्याज आपको कितना चाहिए, आठ रुपया चाहिए ब्याज। एक रुपया नौ रुपया हुआ का मतलब ब्याज कितना मिला, तो नौ रुपया मिला, उसमें एक रुपया आपका अपना ही था तो ब्याज कितना, आठ। तो अब देखिए आठ ब्याज मिलेगा कितने साल, तो दो ब्याज पांच साल, इसलिए आठ ब्याज तो चार गुना हो रहा है, तो कितना साल, तो बीस साल।
कभी हो सकता है कि समय ही दे देता कि पांच साल रहा तो ब्याज लिख दिए दो, तो बीस साल रहता तब ब्याज कितना, तो समय चार गुना, तो इसको चार से गुना कर देते तो आठ। तो ये है इसका मल्टीपल फॉर्म। प्रैक्टिस के लिए आपके पास पर्याप्त बुक अवेलेबल है, उस पर प्रैक्टिस करने का प्रयास कीजिएगा। डिजाइन बदल के सिर्फ प्रैक्टिस करते चलिएगा। एस आई के फेज में बस यूनिटरी मेथड यूज करते चलिए, इसके सिवाय कहीं किसी फेज की जरूरत नहीं होगी। नेक्स्ट एग्जाम्पल उठाते हैं। जैसे कभी कह दिया आपको कोई धन सात वर्ष में थर्टी फोर हंड्रेड और नौ वर्ष में थर्टी एट हंड्रेड हो जाता है। अब पूछ दिया आपका वो धन था क्या, इसको निकालना है। बस सिर्फ कहे एस आई में, एस आई की अपनी खूबी ये है कि एस आई में ब्याज पर ब्याज नहीं लगता, इसी वजह से पूरा का पूरा S I unitary method follow करता है, एक एक नियम फॉलो करता है। अब देखते हैं कि सात साल तक रखे तो चौंतीस सौ हुआ, नौ साल तक रखे तो अड़तीस सौ हुआ, तो ये चौंतीस सौ हुआ सात साल में और नौ साल में हुआ अड़तीस सौ, तो बढ़ा चौंतीस सौ से अड़तीस सौ कितना, चार सौ। और समय कितना, तो पहले सात साल तक रखे थे, अब पहुंचा दिए नौ साल। इसका मतलब कितना समय, सात साल के बाद नौ साल में जाके अपना हिसाब देखे तो दो साल बाद देख रहे हैं हिसाब, अब बढ़ गया आपका कितना, तो चार सौ। तो इसका मतलब दो वर्ष में एक्स्ट्रा ब्याज मिला, दो वर्ष में ब्याज कितना मिला आपको, तो ये चार सौ रुपया। इसका मतलब साल में कितना, दो साल में चार सौ, तो एक साल में कितना, तो दो सौ ब्याज। अब हर साल इसका मतलब तय हो गया कि आपको दो दो सौ ब्याज मिलेगा, तो यहाँ भी तो सात साल का ब्याज मिला होगा, तो सात साल दो दो सौ करके कितना, चौदह सौ। तो चौदह सौ चौंतीस सौ में चौदह सौ आपका ब्याज ही था, तो बचा कितना धन आपका कितना था, तो दो हजार। कहानी खत्म हो गई कि आपका धन क्या था, तो दो हजार रुपया था। सिर्फ कैटेगरी बदलते चलते हैं, हर पार्ट से एक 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 कैटेगरी करके चुनते चलते हैं। अब जैसे क्वेश्चन आपको दे दिया, कह दिया कि ब्याज के निश्चित दर पे, ब्याज के निश्चित दर पर पांच हजार रुपया पांच वर्ष में सात हजार रुपया हो जाता है। अब थोड़ा सा इसमें जोड़ दिया कि दर दो प्रतिशत अधिक हो, दर दो प्रतिशत अधिक हो तो धन कितना होगा, ये निकालना है। अभी लिखा दर दो परसेंट अधिक हो जाए, कभी लिख देता है दर दो प्रतिशत कम हो जाए। बस सिर्फ और सिर्फ ये अरेंज करके चलिए। बस एस आई में इतना कहे, रेट टाइम को उठा के मल्टीप्लाई करते चाहिए। देखिए दो प्रतिशत बढ़ रहा है, हर साल दो दो परसेंट बढ़ रहा है। अब पांच साल तक बढ़ गया तो दो दो परसेंट पांच साल बढ़ेगा तो बढ़ेगा कितना, तो पांच साल दो दो परसेंट तो टोटल बढ़ा कितना, दस परसेंट। तो दस प्रतिशत ये किसका बढ़ेगा, जो धन था उसका दस परसेंट बढ़ जाएगा। अब धन आपका कितना था, पांच हजार, तो पांच हजार का दस प्रतिशत, दस प्रतिशत मतलब एक बटा दस, कितना हुआ पांच सौ, तो पांच सौ बढ़ जाएगा। पुराना धन हुआ कितना था, सात हजार, तो अब पाँच सौ ज्यादा हो जाएगा, तो सात हजार से पाँच सौ ज्यादा तो कितना, तो पचहत्तर सौ हो जाएगा। कहानी समाप्त है। हो सकता था इसी सवाल में ये कहता कि दर दो प्रतिशत कम हो जाता है, तो पाँच साल दो परसेंट कम हुआ तो पाँच गुना दो दस प्रतिशत घट जाएगा, तो पाँच हजार का दस परसेंट कितना, पाँच सौ, पाँच सौ कम मिलता, पहले मिल रहा था सात हजार, तो अब पाँच सौ कम मिलता, तो सात हजार से पाँच सौ कम मतलब पैंसठ सौ रुपया मिल रहा होता। यही फेज है। तो धीरे धीरे करके बढ़ते चलते हैं सीरीज को, बस सिर्फ सजाना जान के रखिए, अरेंज करना जान के रखिए। एस आई में बस इतनी ही कहानी है और उसको मेंटेन करते चलिए, कहीं भी किसी भी फॉर्मूला की नौबत नहीं आएगी। और आराम से अगर मतलब क्लियर होता चलेगा तो इत्मीनान से क्वेश्चन स्क्रीन पर से आप बना सकते हैं कि पाँच गुना दो दस प्रतिशत हुआ, पाँच हजार का दस परसेंट पाँच सौ, बढ़ा तो पचहत्तर सौ, घटा तो पैंसठ सौ, आराम से करते हुए बढ़ते चल सकते हैं। तो फिर बढ़ाते हैं नेक्स्ट कैटेगरी से, कुछ कुछ एग्जाम्पल सीरीज में बढ़ाते चलते हैं। नेक्स्ट कैटेगरी शुरुआत करते हैं। कह दिया एस आई पर कोई धन तीन वर्ष में चौरासी सौ हो जाता है। थोड़ा थोड़ा अंतर है, वहां लिखा था धन दे दिया था, यहाँ कह रहा है कि तीन वर्ष में चौरासी सौ हो जाता है। अब फिर कह रहा है यदि दर दो प्रतिशत अधिक रहता, यदि दर दो प्रतिशत अधिक रहता तो अठासी पचास हो जाता। अब धन निकालना है, उसमें लिखे थे कि मूलधन दे दिया था, इसमें मूलधन ना दे करके करे धन तीन वर्ष में चौरासी सौ हो जाता है, मतलब मिश्र धन आपको दे दिया। फिर वही कहानी कहे कि तीन साल तक दो दो प्रतिशत बढ़ा, तो तीन साल दो दो परसेंट बढ़ा तो टोटल कितना बढ़ा, तो तीन साल दो दो परसेंट तो टोटल वृद्धि कितना, छह परसेंट। अब देखिए रुपया कितना बढ़ा, चौरासी सौ पहले हुआ था, अब हो गया कितना तो अट्ठासी पचास, तो चौरासी सौ से अट्ठासी पचास तो कितना बढ़ा तो चार सौ पचास। अब छह प्रतिशत चार सौ पचास आपके पास है, एक प्रतिशत की अगर जरूरत पड़ती तो सात बार में बयालीस, पांच बार में तीस। अब जो मर्जी हो पूछे, फिलहाल धन पूछा तो धन का मतलब हंड्रेड परसेंट, हंड्रेड परसेंट कितना तो पचहत्तर सौ। कहानी खत्म है आपकी। यूनिटरी मेथड एक एक नियम के सहारे स्टेप बाय स्टेप एसआई को डील करते चले जाना और थोड़ा थोड़ा करके मतलब क्लियर करते चलिए, प्रैक्टिस करते चले जाइए, तो शायद ये जो लिख रहे हैं वो आराम से भरवली काटते हुए आराम से बढ़ते चल सकते हैं, क्रम को आगे बढ़ा सकते हैं। तो बढ़ते चलते हैं नेक्स्ट एग्जाम्पल की तरफ। नेक्स्ट कैटेगरी में से उठाते हैं फ्रैक्शन के फॉर्म में से। कह दिया कोई धन, कोई नहीं, किसी धन का एसआई धन का चार बटा नौ गुना है, ऐसा कह दिया। फिर कह दिया समय और दर संख्यात्मक रूप से समान है, तब आपसे रेट पूछ दिया कितना होगा। तो समय और दर दोनों कह रहा है कि संख्यात्मक रूप से समान है और भिन्न को सजाने पहले कह चुके हैं। कोई धन है चार बटा नौ गुना एसआई मिलता है, मतलब अगर नौ रुपया है तो उसका ब्याज कितना मिल रहा है, चार रुपया ब्याज मिल रहा है।
अब आपको कहा गया कि समय और दर संख्यात्मक रूप से समान का मतलब ये हुआ कि अगर दर पाँच परसेंट है तो समय भी पाँच वर्ष है, दर तीन परसेंट है तो समय भी तीन वर्ष है। तो अगर रेट को आर कहते हैं तो टाइम भी कहलाएगा आर। अब आपका ब्याज दी चार है और धन कितना हो रहा है तो नौ। हमेशा कहते हैं रेट और टाइम को गुना कीजिए तो रेट are तो टाइम भी आर, तो कितना हुआ R into R, R square. ये क्या कहलाया आपका ब्याज, और जो कि आपका कितना है तो चार। रेट भी आर टाइम भी आर, तो आर स्क्वायर प्रतिशत जो कि है कितना तो चार। और धन का मतलब होता है कहे हंड्रेड परसेंट, तो हंड्रेड परसेंट जो कि मूलधन है कितना तो नौ। अब आपको आर निकालना, एक को दूसरे से डिवाइड कर दिए तो परसेंटेज परसेंटेज कट जाएगा, तो बना आपका फेज की R square by hundred equal to four by nine. तो ये हो जाएगा चार सौ बटा नौ, तो आर बराबर आपका कितना तो चार सौ का वर्गमूल बीस और नौ का वर्गमूल तीन, तो रेट बीस बटा तीन और तो टाइम भी बीस बटा तीन। बढ़ते हैं फ्रैक्शन में से कुछ और एग्जाम्पल की तरफ। जैसे क्वेश्चन कह दिया, सारा प्रीवियस ही लिख रहे हैं, रेलवे प्रीवियस ही टोटल क्वेश्चन भी चुन रहे हैं, एक भी क्वेश्चन रेलवे के बाहर का क्वेश्चन नहीं उठा रहे हैं। हर कोई क्वेश्चन जो भी उठाया जा रहा है सब किसी ना किसी रेलवे का पूछा हुआ दे दिया। कोई धन एस I पर एक बटा चार वर्ष में फोर्टी वन बाई फोर्टी गुनी हो जाती है, ब्याज नहीं दे रहा है, फोर्टी वन बाई फोर्टी गुनी हो जाती है। मतलब कि अगर रुपया चालीस आपका था तो वो इकतालीस रुपया हो गया, तो ब्याज कितना मिला, एक रुपया ब्याज के तौर पर मिला, और मूलधन आपका है चालीस रुपया। जरा देखते हैं मूलधन मतलब क्या कहे, हंड्रेड परसेंट बराबर दिया हुआ कितना तो चालीस रुपया। और रेट टाइम को गुना करना, तो टाइम तो एक बटा चार है पर रेट अवेलेबल नहीं है, तो रेट और टाइम, तो टाइम एक बटा चार, ये गुणनफल दिया हुआ है, ब्याज कितना मिला तो एक रुपया। अब आपको चाहिए इसी के सहारे निकालना रेट, तो फिर एक में दूसरे से भाग देते हैं, तो ये चार सौ बटा आठ बराबर हो गया चालीस बटा एक चालीस, चालीस से कटेगा दस बार, तो आपका आर हो गया कितना तो टेन परसेंट। बस रेट टाइम को गुना करते जाना, दे रेट चाहे ना दे, अननोन रहे तो अलजेब्रिक टर्म में नाम देते जाइए, और कहीं भी तीसरे लाइन की एस आई में नौबत नहीं आएगी और ना ही किसी फॉर्मूला की नौबत आएगी, चाहे वो मल्टीपल फॉर्म भी एग्जाम्पल में उठाए, डेटा के साथ भी एग्जाम्पल उठाए, बेसिक भी एग्जाम्पल उठाए, तो क्रम से तो बस इसका यूज करने का प्रयास कीजिए आप अपने फेज में। तो शायद ऑनलाइन एग्जाम का दौर है तो उसमें स्क्रीन पर से क्वेश्चन इत्मीनान से अटेम्प्ट ले सकते हैं। हाँ, इसके लिए प्रैक्टिस की जरूरत होगी, तो रूल यहाँ से उठाते चलिए और प्रॉब्लम अपने बुक से प्रैक्टिस करते चले जाइए। शायद वन डे में उम्मीद करते हैं कि थोड़ी सी और गति को बढ़ाने में मदद मिलेगा, और कभी फुर्सत में होंगे तो इत्मीनान से पूरे डिटेल के साथ एक डेढ़ दो घंटे का वीडियो शूट करेंगे, एस आई का, फिर सी आई का, फिर S I C I mix up का। अभी शॉर्टकट में उतना कहानी कर देते हैं कि रेलवे का फेज निपटता चला जाए। एस आई का दायरा यहीं तक नहीं है, एस आई में बहुत सारा प्रयोग पॉसिबल है, रिसर्च किया जा सकता है, लेकिन अभी फिलहाल टू the point कहे कि ये सिर्फ और सिर्फ रेलवे के पर्पज से रिलीज कर रहे हैं, तो रेलवे के पर्पज से प्रैक्टिस करने का प्रयास कीजिएगा, शायद थोड़ी गति बन जाए और उलझे उलझे सवाल को भी निकालने में मदद करता चला जाए। तो एस आई पर चर्चा कर रहे थे, कहे कि धीरे धीरे फेज को आगे बढ़ाते चलेंगे। जैसे एस आई में सिर्फ रेट टाइम को मल्टीप्लाई करके काम चलता चल रहा है, तो यही कहानी सी आई में भी रहेगी और यही कहानी एस I C I के मिक्सअप में भी। हाँ, सी आई थोड़ी सी कहानी अलग है, थोड़ा सा चर्चा सिर्फ कर देते हैं, मोर डिटेल वीडियो जब शूट करेंगे तब चर्चा करेंगे। और बड़ा ही आसानी से बहुत सारा फॉर्मूला पढ़ रहे होते हैं, ऐसा करो ऐसा करो। बस सी आई में तीन लाइन ध्यान रखिए, एक दो वर्ष के लिए इक्कीस डेटा को, तीन वर्ष के लिए तीन सौ इकतीस को, और चार वर्ष के लिए चार छह चार एक को। बस इतना याद रखना है। बस पूरे सी आई में इतना ही कहते हैं कि ये ध्यान रखिए। चार साल हालांकि कभी कभार जाके एग्जाम में पूछा है, फिर भी चार तक मेंटेन कर दिए। आगे जब फ्रेश वीडियो फेज रिलीज करेंगे तो पाँच साल छह साल भी कर लेंगे, लेकिन बस वन डे जहां तक है वहीं तक प्रयोग करते हैं, उससे ज्यादा की जरूरत नहीं है। रिसर्च सेंटर में जाना है नहीं, बस जरूरत यही है कि वन डे में एक जगह मिल जाए, एक नौकरी मिल जाए, इतना ही काफी है जिसके लिए कि स्ट्रगल किया जा रहा है। तो फेज को बढ़ाते चलते हैं। अब ये लिखे क्या, करना क्या है, इसका यूज क्या है। जैसे कोई धन दे दिया, मान लिया जाए, कह दिया साढ़े सात प्रतिशत दर पर है, सी आई पर रखा गया धन आपको कुछ भी दे दिया, मान लिया जाए सिक्स चौसठ सौ रुपया ही दे दिया और दो वर्ष समय दे दिया, सी आई निकालना है। यहाँ पर कुछ नहीं कहते हैं, साढ़े सात प्रतिशत को भिन्न में बदलिए, वहां भी कहे यही कहानी कि भिन्न में बदलिए। इसका मतलब ये हुआ कि साढ़े सात प्रतिशत मतलब बटा सौ, डेसिमल हटेगा तो एक और जीरो, पच्चीस से कटेगा तीन बार और नीचे चालीस। कहे दो साल के लिए बस ध्यान ये रखना है कि इक्कीस टेढ़ा डेटा इसलिए उठाए कि कैलकुलेशन दस परसेंट और बीस परसेंट बड़ा आसान कैलकुलेशन कहा जाता है, इसलिए टेढ़ा डेटा भी चुन लिए। अब निकालना है, आपको कुछ नहीं करना है, बस इतना कि चौसठ सौ का तीन बटा चार निकाली, तीन बटा चालीस निकाल दीजिए। चौसठ सौ का तीन बटा चालीस, जीरो जीरो कैंसिल, चार से कट जाएगा आपका एक सौ साठ, सोलह गुना तीन अड़तालीस, चार सौ अस्सी हो गया, लिख दिए। अब जो चार सौ अस्सी आया इसका तीन बटा चालीस, तो चार सौ अस्सी का तीन बटा चालीस, जीरो जीरो कैंसिल, चार से कटा तो बारह, बारह गुना तीन छत्तीस, बस इतना ही कहानी। अब इस दोनों को मल्टीप्लाई कर लिए तो कितना हुआ नौ सौ साठ, आइए छत्तीस रुपया, तो नौ सौ साठ है छत्तीस, तो नौ सौ छियानवे रुपया सी आई मिलेगा। कहानी खत्म है। यही दस प्रतिशत रहता तो और आसान रहता कि दस प्रतिशत मतलब एक बटा दस, तो ये छः सौ चालीस और फिर उसका एक बटा दस तो चौंसठ, तो आराम से किया जा सकता था फेज को। बढ़ते हैं तीन साल की तरफ सी आई में। तो नेक्स्ट एग्जाम्पल लेते हैं। कोई भी रुपया दे दिया, मान लिया जाए साढ़े बारह प्रतिशत, टेढ़ा टेढ़ा ही डेटा लेते हैं और टेढ़ा कर लेते हैं, कर दिया तैंतीस पूर्णांक एक बटा तीन प्रतिशत दर है, तीन वर्ष समय है, कर दिया आपको धन कोई भी दे दिया सत्ताईस हजार रुपया है और इसका सी आई निकालना है। भिन्न में बदलिए, तैंतीस पूर्णांक एक बटा तीन मतलब एक सौ बटा तीन सौ, तो भिन्न में लिखते कितना एक बटा तीन। तीन साल के लिए यूज करने के लिए कहे तीन सौ इकतीस। अब पहले सत्ताईस हजार का एक बटा तीन करेंगे तो कितना नौ हजार, फिर इस नौ हजार का एक बटा तीन करेंगे तो कितना, तीन से भाग दिए तो तीन हजार, फिर इसका एक बटा तीन करेंगे तो कितना एक हजार। सबको मल्टीप्लाई कीजिए तो ये सत्ताईस हजार, ये नौ हजार, सत्ताईस नौ छत्तीस हजार, एक हजार तो सैंतीस हजार। तो टोटल सी आई जो होगा वो कितना होगा तो सैंतीस हजार रुपया हो गया। और एग्जाम्पल ले लेते हैं, मान लिया जाए कह दिया साढ़े बारह प्रतिशत दर है, तीन वर्ष समय है, चौसठ सौ रुपया है, सी आई बतलाइए। साढ़े बारह प्रतिशत भिन्न में बदलते तो साढ़े बारह बटा एक सौ मतलब हो गया एक बटा आठ।
पहले निकालिए तो तीन साल के लिए कहे तीन सौ इकतीस, इसका एक बटा आठ निकालते, आठ से भाग देते तो आठ सौ, फिर इसमें आठ से भाग देते तो आपका बच गया कितना एक सौ, फिर इसमें आठ से भाग देते तो बचता कितना साढ़े बारह। गुना कर लीजिए, ये चौबीस सौ, ये तीन सत्ताईस सौ, साढ़े बारह रुपया यहाँ, तो सत्ताईस सौ बारह रुपया और पचास पैसा चक्रवृद्धि ब्याज हो गया। बढ़ते हैं चार साल के लिए भी क्वेश्चन लिख दिया, पाँच प्रतिशत दर है, चार वर्ष समय है, कोई भी आठ हजार रुपया ही है, और कह दिया सी आई बतलाइए कितना होगा। पाँच प्रतिशत दर भिन्न में बदलते तो कितना एक बटा बीस। चार साल के लिए कहे यूज करने के लिए फोर सिक्स फोर वन लिख दिए। अब पहले आठ हजार का एक बटा बीस, बीस से भाग देते एक एक जीरो कैंसिल तो चार सौ। अब इसमें बीस से भाग देते तो बीस, इसमें बीस से भाग देते तो एक, इसमें बीस से भाग देते तो कितना पॉइंट जीरो फाइव। गुना कीजिए तो ये सोलह सौ रुपया, ये एक सौ बीस तो सत्रह सौ बीस, चार सत्रह सौ चौबीस रुपया पाँच पैसा, तो सत्रह सौ चौबीस रुपया पाँच पैसा चार साल का सी आई हो गया। जरा सिंपल फेस से कैलकुलेट करने का प्रयास कीजिएगा और तब देखिएगा कि चार साल का सी आई निकलता कैसे है, तो शायद अंदाजा लग जाएगा कि कितना गति को तेज कर देने का काम करता है ये फेज। तो अभी सी आई नहीं बतला रहे हैं, अभी एक मतलब बतला रहे हैं। अब यहीं से बढ़ेंगे तो वो फिर यूज करना शुरू करेंगे एस I C I का अंतर। तो ये कहे थे S I C I available है, पांच साल चार वर्ष हो गया तो बीस परसेंट, इसका बीस परसेंट मतलब एक बटा पांच, पांच से भाग देते तो सोलह सौ। अब जब एस आई सोलह सौ हुआ, सी आई सत्रह सौ चौबीस रुपया पांच पैसा हुआ, तो सोलह सौ से कितना ज्यादा हुआ एक सौ चौबीस रुपया पांच पैसा, तो एस I C I का डिफर हो गया एक सौ चौबीस रुपया पांच पैसा। तो अरेंज करना तो बढ़ाएंगे धीरे धीरे क्रम को। अगले वीडियो में सी आई और मिक्स्ड एस I C I को लेके आगे बढ़ेंगे। रेलवे के एग्जाम से पहले वो वीडियो रिलीज करने का प्रयास करेंगे कि आ जाए, और उसके बाद फिर एस I C I का नए सिरा से एस एस सी पर्पज से मोर डिटेल वीडियो रिलीज करेंगे। अभी सिर्फ और सिर्फ रेलवे और करीब करीब क्वेश्चन संभावना है कि बेसिक लेवल का क्वेश्चन होगा, क्वेश्चन में बहुत ज्यादा रिसर्च की कोई संभावना नहीं दिख रही है, तो उसको मेंटेन करते चलिए, बढ़ते चलेंगे।
दिलअजीज प्रतियोगी प्रतिभागियों, आप हमारे YouTube channel youths vision maths को शेयर, लाइक और सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। Latest video update.